Hello students and learners, welcome to the Brainbox Tutorials. I am your teacher Priyanka और हम कर रहे थे ICSE class 10 के Physics के Numericals. Chapter था work, power and energy. उसके हमने कुछ सम्स कर भी लिए हैं। आज बारी आती है कि हम आगे बढ़ें, उन सम्स को करें। तो चलो शुरू करते हैं। सम नंबर 3 लिखा है, a man spend 6.4 kilo joule energy in displacing a body by 64 metre in the direction in which he applies force in 2.5 seconds. Calculate करना हमको number 1 the force applied and number 2 the power spent in HP, that in that is horse power by the man. HP का तो हमने रिलेशन देखा है वॉट के साथ क्या होता है, तो power अगर वॉट में आ जाए तो उसको हॉर्स power में हम चेंज कर लेंगे। फोर्स निकालने बोल रहा है, फोर्स का फॉर्मूला तो work क्योंकि हमको दिया हुआ है, देखो energy is equal to work is equal to मैंने लिखा है 6.4 किलो जूल। Energy बोल रहा था, मैंने energy is equal to work क्यों लिखा, बिकॉज work का यूनिट भी जूल होता है और energy का ऐसा यूनिट भी जूल होता है। दोनों का यूनिट जूल है, दोनों ही एक दूसरे से रिलेटेड है। जितनी जिसमें energy उतना ही वो work करता है। तो कहीं पे भी अगर energy लिखा हो मतलब वो work है, work लिखा हो मतलब वो energy है, ऐसे भी मान सकते हो। तो हमने इसीलिए लिखा energy work एक ही चीज़ है, वो इतनी है, किलो जूल है। चलो इसको जूल में चेंज कर लेते हैं। किलो जूल को जूल में चेंज करने के लिए मल्टीप्लाइड बाई 1000 करते हैं, तो 6400 जूल आ गया, energy है या work है। डिस्प्लेसमेंट दिया हुआ है, टाइम दिया हुआ है। अब देखो फोर्स कैसे निकालेंगे, तो हमको पता है work का फॉर्मूला है फोर्स मल्टीप्लाइड बाई डिस्प्लेसमेंट, है ना। तो फोर्स क्या होगा, work डिवाइडेड बाई डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। इसका मतलब 6400 जूल डिवाइडेड बाय 64 मीटर, और ये हमारा आंसर आ जाएगा 100 न्यूटन, क्योंकि फोर्स का ऐसा यूनिट न्यूटन होता है। बहुत इजी है, यानी फॉर्मूला हमने work वाला यूज़ किया, बट उसमें तीन में से कोई भी एक चीज़ भी तो मिसिंग हो सकती है, जरूरी थोड़ा ना हर बार work ही दे देगा निकालने। तो इस तरीके से हम निकाल लेंगे। अब नंबर टू, नंबर टू बोल रहा है power spent in horse power. तो पहले power निकालते हैं। तो power का फॉर्मूला है work अपॉन टाइम। अगेन देखो work है या energy एक ही बात है, मतलब energy अपॉन टाइम भी अपने ले सकते थे। तो work तो यही है 6400 जूल, टाइम कितना लगा 2.5 सेकेंड्स। तो इसको अच्छे से जितना डिवाइड होता है कर लेते हैं। ये मैंने इसका पॉइंट हटा के ऊपर वो लगा दिया, ज़ीरो टेन लगा दिया। अब इसको करते हैं 5 से, 2560 वॉट आया है, लेकिन हमको हॉर्स power में चाहिए, तो now 1 horse power is equal to होता है 746 वॉट। तो हमारे पास में 2560 वॉट है, तो 2560 वॉट को चेंज करेंगे कैसे, 2560 डिवाइडेड बाई 746 और ये आ जाएगा हॉर्स power में। इसको देखते हैं किससे जाता है, ये 2 से तो जा रहा है और आई थिंक उसके बाद किसी से नहीं जाएगा, ठीक है। अब 373 से डिवाइड करोगे 1280 को तो अराउंड 3.43 ये आएगा, तो दिस इज द आंसर, इतना horse power will be the answer. करते हैं सम नंबर 4। लिखा है a weight lifter lifted a load of 200 kgf to a height of 2.5 metre in 5 seconds. Calculate the work done and the power developed by him. और लिखा है take G is equal to 10 newton पर के जी। तो हमको work और power निकालना है, work निकालना है ना। Work के लिए हमारे पास में फॉर्मूला है 3, एक है force into displacement. Okay, now force into displacement में यहाँ देखो एच है दिया हुआ, तो बेटर है कि हम थर्ड वाला जो फॉर्मूला था एम जी एच वाला ले। तो हम अगर फॉर्मूला work डन का एम जी एच लेते हैं तो देखो जी दिया है, एच दिया है, लेकिन मास नहीं दिया, उसकी जगह लोड यानी वेट दे दिया। के जी एफ में आंसर है, हमको मास चाहिए के जी में। तो मैंने एक रिलेशन बताया था अभी लास्ट वाले पार्ट में कि 1 K G F is equal to 1 K G होता है, यानी 200 K G F is equal to 200 K जी मास। ये रिलेशन बता दो because 1 K G F is equal to 1 K G होता है, इसलिए हमने 200 K G F is equal to 200 K जी ले लिया, यानी उसने 200 के जी मास उठाया। अब मास हमको पता है, जी ऊंच, अ, बोल दिया है सब में तो हमने वही ले लिया जी, और हाइट भी दिया हुआ है सब में 2.5 मीटर। बहुत ही इजी सम हो गया, सिर्फ इन सबको मल्टीप्लाई करना है। तो इसको मल्टीप्लाई करते हैं, 50, 1 2 3, 1 2 3 और फिर पॉइंट लगेगा, यानी कि हमारा आंसर हो गया 5000 जूल। ठीक है, अभी नंबर 2 में बोल रहा है कि power developed by him. Okay, power developed by him ये भी बहुत इजी है। power का फॉर्मूला तो हमको मालूम ही है, work divided by time. Work है अभी अभी निकाला 5000 जूल और टाइम दिया हुआ है 5 सेकेंड्स, मतलब कि 1000 वॉट इज द आंसर, या जूल पर सेकेंड भी लिख सकते हो। This is our answer.
तो ये रहा सम नंबर 5, लिखा है a machine raises a load of 750 newton through a height of 16 metre in 5 seconds. Calculate number 1 the energy spent by the machine and number 2 the power of the machine if it is 100% efficient. वैसे तो कोई मशीन भी 100% एफिशिएंट नहीं होती, बट ठीक है, हमको इमेजिन करना है तो सम मतलब ईजी हो गया बल्कि। तो पहला है Energy निकालो कि Energy कितनी स्पेंड हुई मशीन की। मैंने, अ, पहले वाले जो सम्स थे उनमें भी ये बताया था कि Energy और Work एक ही चीज़ होता है। तो energy spent by the machine का मतलब है work done by the machine. तो मशीन ने कितना Work किया, तो मशीन ने Work किया है, देखो अभी ये मशीन ने कुछ लोड उठाया है इतना न्यूटन का, यूनिट से, ऐसा यूनिट से समझ लो लोड और फोर्स एक ही चीज़ होता है। फोर्स का यूनिट भी तो न्यूटन होता है। तो हमको फोर्स मालूम है, हाइट मालूम है, टाइम मालूम है। Energy के लिए मतलब कि फोर्स के लिए हम अगर F इंटू एस करें तो प्रॉब्लम ये है कि हाइट दिया हुआ है, एच दिया हुआ है, डिस्प्लेसमेंट नहीं दिया हुआ, एस नहीं दिया हुआ। एम जी एच अगर यूज़ करें तो हमको वो हम यूज़ कर सकते हैं। देखो एम जी एच वाई, देखो हम फॉर्मूला यूज़ करते हैं M G H, energy spent. M G का मतलब क्या होता है, फोर्स ही तो होता है। तो एम जी ये रहा फोर्स 750, एम जी का मतलब 750 होता है, और हाइट, हाइट तो हमको पता है 16 मीटर है। तो हमने ये फॉर्मूला यूज़ कर लिया और बहुत इजीली फटाफट हो जाएगा। सिक्सटीन फाइव ज़ार एट्टी और ये हुआ 120, तो इतना यानी 12,000 जूल हमारा Energy आ गया इसका, मशीन ने इतना स्पेंड किया। ठीक है, एम जी एच वाले फॉर्मूला से निकाल लिया। जी नहीं दिया हुआ था बट हमको फिर एम भी तो नहीं दिया हुआ था, तो एम जी की वैल्यू दी हुई थी, तो एम जी की वैल्यू यहाँ डाल दी। अब नंबर 2 बोल रहा है power, तो power ऑफ द मशीन क्या होगा, वही Work अपॉन टाइम या energy upon time. Work divided by time. Work है 12,000 जूल, टाइम लगा 5 सेकेंड्स, यानी कि twenty five, twenty four hundred watt ये है power. और ये पूरा का पूरा power मशीन ने यूज़ किया है क्योंकि 100% एफिशिएंट है लिखा हुआ है। अगर बाई चांस वो लिखता कि नहीं 80% एफिशिएंट ही है तो ये तो 100% होता, हम इसका 80% निकालते। 20% कहाँ खर्च हो जाता है? हर मशीन जो है, कोई भी मशीन देखो वो चलेगी ना तो उसमें से हीट Energy जरूर निकलेगी। तो कोई भी मशीन एक्चुअली 100% एफिशिएंट होती ही नहीं, कुछ तो वेस्ट होता ही है और कुछ नहीं तो हीट Energy के रूप में वेस्ट हो जाता है। बट ये सम को मैंने बोला ना, ये इजी कर दिया, जो आंसर आया बस वही आंसर छोड़ दो क्योंकि ये 100% एफिशिएंट है, यानी कि ये एक इमेजिनरी मशीन है, एक्चुअल मशीन नहीं हो सकती। ओके, चलो अब करते हैं नेक्स्ट सम।
Sum number 6 लिखा है, an electric heater of power 3 kilowatt is use for 10 hours, how much energy does it consume? Express your answers in, पहला दिया है किलोवाट आवर में एक्सप्रेस करो, नंबर 2 दिया है जूल में एक्सप्रेस करो। ठीक है, बहुत ही ईजी है। किलोवाट आवर में करना तो बहुत ही ईजी है, तो हम बोलते हैं Energy किलोवाट आवर में ही निकलनी है, मतलब कि 3 किलोवाट मल्टीप्लाइड बाई 10 आवर किया हमने, यानी कि हमारा आंसर 30 किलोवाट आवर आ गया। क्यों किलोवाट इंटू आवर किया? क्योंकि Energy या work is equal to power multiplied by time ही तो होता है। ये भी लिख सकते हो, एक्चुअली पहले लिख लोगे कि Energy जो है या work है ये is equal to power multiplied by time होता है, बस इसीलिए हमने power इंटू टाइम कर दिया 30 किलोवाट आवर। और अब नेक्स्ट बोल रहा है इसको जूल में चेंज करो, तो हमारे पास रिलेशन है, देखो 1 kilowatt hour is equal to 3.6 multiplied by ten to the power 6 joule, यानी कि 30 किलोवाट आवर 30 मल्टीप्लाइड बाई ये पूरा, इसका मतलब इसको अगर करें 108 into ten to the power 6 हुआ, लेकिन क्योंकि हमको ये एक के बाद ही पॉइंट रखना चाहिए यानी 1.08, तो ये हो जाएगा टेन टू द पावर, यहाँ 2 किया तो यहाँ 2 ऐड हो जाएगा 8, 6 में 2 ऐड हो गया, इतना जूल, ये आंसर आ गया। अगर बाई चांस ऐसे केस में ये रिलेशन भूल चुके हो तो भी बहुत इजी है, किलोवाट को वॉट में चेंज कर लो, मतलब 3000 वॉट कर दो, और आवर को सेकंड में चेंज कर दो, मतलब इंटू 60 मिनट हुआ, फिर इंटू 60 सेकंड हुआ। अब power पता है, टाइम पता है, अब power इंटू टाइम करो, दिस इंटू दिस, और तुम्हारा आंसर जूल में आ जाएगा। बाई चांस अगर भूल जाते हो तो, तो थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा, लेकिन फिर ऐसे ही करना पड़ेगा, नहीं तो रिलेशन पता हो तो फटाफट चेंज कर लो। सम नंबर 7 करते हैं। लिखा है a water pump raises 50 litre of water through a height of 25 metre in 5 seconds, calculate the power of the pump required. दिया हुआ है take G is equal to 10 newton per K G and density of water दिया है 1000 के जी पर मीटर क्यूब। हमको निकालना है power of the pump. Density of water और वॉल्यूम ऑफ वाटर क्यों दे दिया? ठीक है, देखो पंप के power के लिए हमको चाहिएगा power का work अपॉन टाइम। Work कितना किया, work के लिए हमको चाहिए एम जी एच, यानी कितना मास उठाया, कितना जी है, कितना एच है। जी भी पता है, एच भी पता है, और डिवाइडेड बाय टाइम करना, टी भी पता है। यानी खाली क्या चीज़ की कमी है, एम की, मास की कमी है, मास ऑफ वाटर की कमी है। उसकी जगह वॉल्यूम ऑफ वाटर और डेंसिटी ऑफ वाटर कर रहे हैं, उसका क्या काम है, mass is equal to volume multiplied by density. Okay, density जब भी तुम लोगों ने चैप्टर किया था, आई थिंक क्लास 8 में किया होगा, तो डेंसिटी का फॉर्मूला था density is equal to Mass upon volume, correct. तो मास का फॉर्मूला क्या होगा? वॉल्यूम मल्टीप्लाइड बाय डेंसिटी, है ना। तो हम मास ऑफ वाटर ऐसे निकाल देते हैं। वॉल्यूम, अब वॉल्यूम में प्रॉब्लम क्या हो गई, ये 50 लीटर दे दिया। वॉल्यूम हम लोग जो निकालते हैं क्यूबॉइड, क्यूब, ये सब का वॉल्यूम निकालते हैं, क्यूबिक मीटर, क्यूबिक सेंटीमीटर, हमको ये सब कुछ ऐसा यूनिट में चाहिए, यानी वॉल्यूम चाहिए क्यूबिक मीटर में। ये है लीटर, तो पहले लीटर को क्यूबिक मीटर में चेंज करो। वो कैसे चेंज करेंगे, इधर देखो, यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, यहाँ पे भी कर सकते हो। मैंने अभी वॉल्यूम ऐसे का ऐसे लिख दिया 50 लीटर। हाँ, डेंसिटी तो ठीक है केजी पर मीटर क्यूब में है, ये तो बिल्कुल ठीक है। बस ये लीटर को हमको क्यूबिक मीटर में चेंज करना है। तो वो कैसे करेंगे, देखो 1 लीटर का मतलब होता है 1 क्यूबिक डेसीमीटर, ऐसे याद रखो। 1 लीटर का मतलब ये समझ लो ये 50 क्यूबिक डेसीमीटर दिया हुआ है। अब क्यूबिक डेसीमीटर को क्यूबिक मीटर में बदलना हो तो हम क्या करते हैं, डेसीमीटर को मीटर में बदलने के लिए हम डिवाइड बाई 10 करते हैं, पर कि ये क्यूबिक डेसीमीटर है तो क्यूबिक मीटर में बदलने के लिए 3 बार 10 होंगे, क्योंकि क्यूबिक है ना, 10 10 10 यानी डिवाइड बाई 1000 करेंगे और ये क्यूबिक मीटर हो जाएगा। मल्टीप्लाइड बाई 1000 तो है ही केजी पर मीटर क्यूब, तो 1000 1000 कट गए, यानी हमारा आंसर आ गया 50 केजी। ठीक है, ये तो आ गया 50 केजी मास, मास आया अभी तो हमको निकालना है क्या, work done by the pump. तो work done by the pump is equal to M into G into H वाला फॉर्मूला यूज करते हैं। एम पता है 50 केजी, जी दिया हुआ है, एच भी दिया हुआ है, सब कुछ तो दिया हुआ है, बस मल्टीप्लाई कर दो 500 इंटू 25, इतना work डन आया यानी जूल। तो 12,500 जूल हमारा पहला का आंसर आ गया। और अब नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है इसी का, अच्छा नेक्स्ट क्या है, तो कैलकुलेट द power बोल रहा है ना, तो power ये work डन नहीं है, सॉरी, अब work डन हमने निकाला तो अब power निकाल देते हैं। power होगा work डिवाइडेड बाय टाइम, यानी कि 2500 वॉट, ये हमारा आंसर हो गया। तो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। ये हमारा हुआ second part of the chapter work energy power. अब हम थर्ड पार्ट यानी कि बाकी के numericals लेकर के आएंगे फटाफट से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए प्रैक्टिस करते रहो। सॉल्यूशन अच्छे लगे तो like the video and comment on it कि क्या अच्छा लगा और क्या चाहिए, और अगर सही में अच्छा लगा है तो share with your friends, because sharing is caring. Bye bye, जय हिंद।